किसान भाइयों नमस्कार। आज हम बात करेंगे जीरे के रोगों के बारे में और दीमक के उपचार के बारे में। ज़्यादातर क्या होता है कि जीरे के अंदर ये तीन बीमारियाँ मुख्यतः देखने को मिलती हैं, उकटा, झुलसा, छाछया और इसके अलावा एक दीमक देखने को मिलती है, ठीक है। और इस फसल में क्या है, जैसे हम बात कर लेते हैं अभी का जो समय है इसमें उकटा बीमारी और दीमक का प्रकोप आपको देखने को मिल रहा है। ये भी उकटा और दीमक हो कभी भी सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन अभी जो प्रकोप अपने को देखने को मिल रहा है वो है उकटा और दीमक का, जो अभी समय चल रहा है, दिसंबर का महीना है और ठीक है। तो उकटा बीमारी सबसे पहले हम ये देखेंगे कि उकटा बीमारी होती किस कारण है, क्योंकि कोई भी बीमारी है अगर हमें ये पता नहीं होगा कि वो हो किस कारण रही है तो हम उसका इलाज नहीं ढूंढ सकते, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे कि उकटा बीमारी किस कारण होती है। उकटा होती है एक फंगस की वजह से जिसका नाम है फ्यूजेरियम, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं जैसे कि ये जीरे का पौधा है, ठीक है, और इसकी ये जड़ें हैं और इसमें हम दीमक और उकटा दोनों को एक साथ लेके चलेंगे, ठीक है। तो क्या होता है कि दीमक का जो पौधा, जैसे कि ये अपने जीरे का पौधा है, ठीक है, जीरे के पौधे में क्या होगा कि जैसे ही ये फ्यूजेरियम फंगस जो होती है ये क्या करेगी, जैसे इसकी जड़ों पे अटैक करेगी तो जड़ें क्या हो जाएंगी, काली पड़ जाएंगी और ये पोषक तत्व और पानी वगैरह ले नहीं पाएंगी जो भी पौधे को ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जब तक ये न्यूट्रिएंट पोषक तत्व पौधे तक पहुंचेंगे नहीं तो पौधा मुरझाना स्टार्ट हो जाएगा, मुरझा के मर जाएगा, ठीक है। और सेम ही अपने को दीमक के अंदर देखने को मिलता है, दीमक में भी सेम ही चीज़ होती है, लेकिन इसमें अंतर यह है कि है कि इसके अंदर यानी फंगस के अंदर उकटा बीमारी के अंदर क्या होता है कि जड़ें काली पड़ेंगी और दीमक के प्रकोप से जड़ें कट जाएंगी नीचे से। तो इसका पता लगाने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं कि जो पौधे को पूरा जड़ सहित उखाड़ेंगे उससे पूरी की पूरी चीज़ हमें समझ में आ जाएगी, ठीक है। जैसे ही जड़ अगर हमने पौधा उखाड़ते वक्त उसकी जड़ टूट गई पौधे की, तो हम उसके आ, पता नहीं कर पाएंगे कि ये फंगस से हुआ है या इसके मतलब <clears throat> दीमक के कारण हुआ है, ठीक है। तो अगर ये पूरा पौधा उखाड़ा, कई बार क्या होता है वैसे भी दीमक ने काट लिया है, उसके बाद जड़ बाद में काली पड़ गई क्योंकि पोषक तत्व उसको मिले नहीं, लेकिन हम जड़ पूरा जब देखेंगे तो जड़ काली पड़ी हुई है तो सिंपल सा सिस्टम है, और जड़ जड़ काली है और कटी हुई नहीं है तो सिंपल सा सिस्टम है कि उकटा बीमारी है, और जड़ कटी हुई है तो इसका मतलब है कि उसके अंदर दीमक लगी हुई है, ठीक है। अब ज़्यादातर क्या होता है कि किसान भाई जब ए, जब ये जीरे की फसल में ये जब दीमक और उकटा का प्रकोप, पौधे पौधे मतलब मर रहे होते हैं ना, तो किसान क्या करता है सीधा जैसे इंसेक्टिसाइड की <clears throat> दुकान पे बात की तो उन्होंने कह दिया कि ये हमारा पौधा मर रहा है, तो वो हो सकता है कि जानकारी के अभाव में अगर उकटा बीमारी लगी हुई है तो हो सकता है वो दीमक की दवाई दे दे, ठीक है, और दीमक लगी हुई है तो हो सकता है उकटा की दवाई दे दे, तो हम हमारा क्या इससे खर्चा बढ़ जाएगा और हमारी फसल भी बर्बाद हो जाएगी जब तक हमें पता चलेगा नहीं है तो उकटा लगा हुआ था हमने दीमक की दवाई दे दी, ठीक है।
तो अब हमें करना क्या है कि उकठा के लिए हमें अब चाहिए कि हमें इसका इलाज कैसे करना है। तो उकठा दो चीज़ें होती है, ये उकठा जो है ये ज़मीन जनित बीमारी है, जमीन ज़मीन जनित बीमारी है। तो जब ये उकठा का जब अपन क्या करेंगे, जब इसका बीज लगाएंगे, बीज लगाते वक्त इसका इलाज करना है तो उसके लिए बीज का उपचार कर देना है, ठीक है। बीज का उपचार करने के लिए हम क्या करेंगे, एक किलो बीज के अंदर, ठीक है, या तो सिस्टमिक फंजीसाइड जैसे कार्बेंडाजिम दो ग्राम लेना है अपने को, ठीक है, और इसके अंदर इससे दो ग्राम से एक किलो बीज का अपन उपचार करेंगे। सीड ट्रीटमेंट के लिए अगर हम एक अलग से वीडियो लेके आएंगे, लेकिन अभी आपको बता दें कि ये seed treatment chemical chemical treatment की बात करेंगे तो किसी भी सिस्टमिक फंगिसाइड से आप इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या है कि अगर हम चाह रहे हैं कि ऑर्गेनिक तरीके से करें तो उसके लिए क्या करेंगे, एक ट्राइकोडर्मा आता है, ठीक है, ट्राइकोडर्मा फंगस जो होगी उससे हम क्या करेंगे कि एक किलो बीज के लिए पाँच से दस ग्राम ट्राइकोडर्मा को काम में लेंगे, उससे इसको ट्रीट करेंगे, ठीक है। तो ये तो हो जाएगा बाद में इलाज, यानी कि आ, आ, कहने का मतलब सीड ट्रीटमेंट करते वक्त की बात है ये, ठीक है। अगर हम बात करेंगे कि अभी जो उकठा आ चुका है ज़मीन के अंदर, ठीक है, फसल बड़ी हो चुकी है, फसल लग चुकी है, सब हो चुका है, अब हम उकठा देखने को मिल रहा है हमने, अब हमें क्या करना है, तो अब हम क्या कर सकते हैं कि एक तो इसमें कार्बेंडाजिम, केमिकल की बात करें तो कार्बेंडाजिम हम इसमें कोई भी सिस्टम फंगिसाइड अपन काम में ले सकते हैं, उससे इसकी ड्रेंचिंग करनी है, ठीक है, पूरा का पूरा जड़ के अंदर केमिकल है जो जाना चाहिए, ठीक है। तो 500 ग्राम एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहता है, ठीक है, कार्बेंडाजिम। <clears throat> बात कर लेते हैं दीमक है, दीमक का इलाज कैसे करना है। तो दीमक के इलाज के लिए क्लोरफायरीफोस और फिप्रोनिल और और भी बहुत सारे दीमक के लिए केमिकल आते हैं, लेकिन हम बात करेंगे कि कैसे हम इसको क्लोरफायरीफोस से काम में ले सकते हैं। क्लोरफायरीफोस के लिए क्या करना है अपने को, ज़्यादा नहीं, सिर्फ 500 सौ एम एल एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहता है, ठीक है। ये तो हो जाता है इसका दीमक का उपचार, ठीक है। अब बात कर लेते हैं झुलसा बीमारी की। झुलसा बीमारी में क्या होता है, झुलसा बीमारी में अपने को देखने को मिलेगा कि ये जो पौधा होता है वो पूरा का पूरा काला पड़ जाता है, ठीक है, पूरा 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 पौधा काला पड़ जाएगा और ये फंगस जो है नॉन सिस्टमिक फंगस के कारण होता है। और इसके इलाज के लिए हम क्या करेंगे, कार्बेंडाजी मैंकोजेब काम में लेंगे, ठीक है। तो मैंकोजेब के लिए क्या करेंगे, मैंकोजेब वही 500 ग्राम एक एकड़ के लिए हम इसका मिल आ, काम में लेंगे और स्प्रे कर देंगे इसका मैंकोजेब का, ठीक है। ये क्या होता है कि जब बादल वगैरह ज़्यादा हो जाते हैं ना, तब ये झुलसा बीमारी हमें देखने को मिलती है, ठीक है। अब जो तीसरा बच गया पाउडरी मिल्ड्यू, जिसको हम छाछा बीमारी भी कहते हैं। छाछा में क्या होता है कि जो पौधा है, पौधे में क्या होगा कि इसके ऊपर सफ़ेद रंग का पाउडर दिखाई देगा, पत्तियों के ऊपर और टहनियों के ऊपर, ठीक है। सफ़ेद रंग का पाउडर दिखाई देगा, पूरा पूरा पौधा सफ़ेद पड़ जाता है। उसमें क्या होता है कि जब यह पौधे की पत्तियों के ऊपर पाउडर आ जाएगा तो ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर नहीं पाएगा और पूरा का पूरा पौधा मर जाएगा और हमें नुकसान हो जाएगा, ठीक है। इसके लिए क्या करना है कि छाछा बीमारी के लिए एक तो टेबुकोनाजोल आता है, टेबुकोनाजोल बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, उसको काम में ले सकते हैं। दो, इसके अलावा जो सल्फ़र है, सल्फ़र को हम काम में लेंगे टेबुकोना इसके लिए, छाछा के लिए, ठीक है। तो इसका जो हो जाएगा वो हो जाता है पाँच से छः के जी एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहता है, ठीक। तो ये थी आज के बारे में पूरी जानकारी। Thank you.